लो, सौ परसेंट छपेगा। अति महत्वपूर्ण सवाल है। पॉलिटी के सारे कंसेप्ट जो हैं वो इस सवाल में आपके सामने डिस्कस करने वाला हूं। ये भी अपने आप में वन ऑफ द बेस्ट सवाल होने वाला आज की क्लास का कि निर्वाचक आयोग ने हाल ही में किस राजनीतिक दल का राष्ट्रीय दर्जा समाप्त कर दिया है? तृणमूल कांग्रेस, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी या फिर उपरोक्त सभी? ये आपके सामने सवाल है। अब दोस्तों बताऊं आपको, एक पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिल चुका है और तीन पार्टी जो है उनका दर्जा समाप्त हो चुका है। मैं आपको दोस्तों न्यूज दिखाता हूं आपके सामने। न्यूज जो है, election commission grant national party status to Aam Aadmi Party, withdraw tag from Trinamool Congress, NCP and CPI. इन तीनों से दोस्तों, इन तीनों को तो हटा दिया गया है और आम आदमी जो पार्टी है इसको दोस्तों क्या कर दिया गया है, अब नेशनल पार्टी जो है अब मना दिया गया है। ये दोस्तों आपके सामने न्यूज है कि election commission grant national party status to Aam Aadmi Party, withdraw national tag of Trinamool Congress, CPI और एनसीपी। अब हम शुरुआत करते हैं तो शुरुआत छापना तो अगर दोस्तों पूछूं आपसे, हाल ही दोस्तों पूछूं आपसे, हाल ही में जो निर्वाचक जो आयोग है इसके बारे में बातचीत बाद में करेंगे। पहले दोस्तों लिखना निर्वाचन जो आयोग दोस्तों आपके निर्वाचक जो आयोग है इसके द्वारा हाल ही में राष्ट्रीय पार्टी जो है, राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दोस्तों समाप्त कर दिया। पूछे आपसे किस किस का समाप्त कर दिया छापना आपके। अभी दोस्तों हाल ही में तृणमूल कांग्रेस, अरे ममता बनर्जी वाली दोस्तों तृणमूल जो कांग्रेस है ये छापना दोस्तों ममता दोस्तों बनर्जी जो है इनकी जो पार्टी का जो दर्जा है उसे दोस्तों समाप्त कर दिया है। सेकंड दोस्तों छापना आपके, सेकंड दोस्तों नाम क्या हो गया है, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी लिखना। सो भारतीय जो कम्युनिस्ट पार्टी है इसको जो छापना आपके भारतीय कम्युनिस्ट जो पार्टी है इसका तो दर्जा जो है आपके सीपीआई छापे, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया जो है इसका भी समाप्त कर दिया रसगुल्ला। और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी जो है दोस्तों, राष्ट्रवादी जो कांग्रेस पार्टी है जिसको लिखना राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी एनसीपी दोस्तों आप लिखना राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी जो है एनसीपी छापेगा, एनसीपी जो है इसका भी दोस्तों दर्जा जो है वो अब समाप्त कर दिया गया। इन तीनों का दर्जा समाप्त हो चुका है। आपसे पूछे कौन से आदेश से समाप्त किया दोस्तों आप लिखना आपके, अगर पूछूं आदेश कौन सा दोस्तों, चुनाव चिन्ह आदेश 1968 जो है उसके द्वारा। देखो परीक्षा में सवाल दोस्तों पूछ सकता है आपसे किस आदेश से इनका आपके इनको इनकी जो राष्ट्रीय दर्जा है वो समाप्त किया है छापना दोस्तों। अगर पूछूं आदेश कौन सा है तो आदेश छापेगा चुनाव चिन्ह आदेश, लिखिएगा चुनाव चिन्ह जो आदेश है, चुनाव चिन्ह आदेश 1968 जो है इसके दोस्तों द्वारा जो है इनका दर्जा समाप्त किया गया, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब आप पूछोगे सर कि अगर आप पूछो दोस्तों आपसे कि किसको नया, किसको दोस्तों पूछो आपसे किसको दर्जा दिया गया है, तो छापना आम आदमी पार्टी जो है, आम आदमी जो पार्टी है इसको दर्जा मिला है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आम आदमी जो पार्टी है इसको दर्जा दोस्तों मिल चुका है। ये छापे दोस्तों आपसे पूछे किसको मिला है, आम आदमी पार्टी को मिला है, ये आपको नोट करना है। अगर रसगुल्ला पूछूं आपसे तो आम आदमी जो पार्टी है इसको जो दर्जा दिया गया है वो किससे तो आपके कौन सा अधिनियम दिया गया छापना है, जनप्रतिनिधित्व जो अधिनियम है, अरे याद करो दोस्तों आरपी एक्ट दोस्तों लिखना आपके, जो जनप्रतिनिधित्व अधिनियम जो है छापना, ये जो अधिनियम है 19 दोस्तों लिखना आपके जो 19 दोस्तों 1951 का जो अधिनियम है, इसके द्वारा जो है दोस्तों इनको आम आदमी पार्टी को राष्ट्रीय दल के रूप में दर्जा मिल चुका है, ठीक है। तीन का समाप्त हो चुका है। आदेश कौन सा समाप्त करने वाला? 1968 का आदेश है। अगर पूछूं आपसे <laughs> यहाँ ये अब नहीं रहे, ठीक है, ये अब नहीं रहे हैं। और अब आम आदमी पार्टी दोस्तों आम पार्टी नहीं रही भाई साहब, झाड़ू पार्टी राष्ट्रीय स्तर की पार्टी बन चुकी है। आम आदमी पार्टी जो है वो दोस्तों आरपी एक्ट 1951 के द्वारा अब राजनीतिक दोस्तों आपके जो दल है वो राष्ट्रीय राजनीतिक दल बन चुका है, ये आपको ध्यान रखना है। ये तो दोस्तों मोटी मोटी बात हो गई। अगर आपसे पूछ लूं मैं आप दोस्तों, अगर आपसे पूछे कि वर्तमान में बताओ सोच के दोस्तों वर्तमान में कितनी राष्ट्रीय राजनीतिक दल बचे हैं, कमेंट में दोस्तों बताओ आपके वर्तमान में कितने दोस्तों राष्ट्रीय दल जो है वो भारत के अंदर है। आपको सोच के अपनी खोपड़ी चलाओ कि कितने हट चुके हैं, कितने बन चुके हैं। आपको अपनी खोपड़ी चला के बताना है कि वर्तमान में भारत के अंदर कितने राष्ट्रीय राजनीतिक दल हैं। कमेंट बॉक्स में आपको छाप देना है गोली की तरह। दोस्तों अरे खोपड़ी चलाओ, पहले दोस्तों कितने थे? पहले दोस्तों आठ, कितने थे? पहले रसगुल्ला आठ थे, उनमें दोस्तों क्या हो गया दोस्तों, उनमें से तीन दोस्तों बाहर हो गए और एक दोस्तों नया बन गया, तो कुल मिलाकर दोस्तों कितना हो गया आपके छह बचे। ध्यान रखिएगा। अब अगर पूछूं आपसे वर्तमान में कितने दोस्तों राष्ट्रीय राजनीतिक दल हैं, छह दोस्तों छापना आपके, छह जो है दोस्तों वर्तमान में। अगर पूछे आपसे कितने हैं, अब वर्तमान में छह जो है वो नेशनल पार्टी बची है। कौन कौन सी पार्टी तो छापना, तो कौन कौन सी पार्टी है देखो लिखना सर, यहां पे लिखा हुआ है with the removal of NCP, CPI and TMC there are now only six national parties in the country. दोस्तों कौन कौन सी है? बीजेपी हो गया है, कांग्रेस हो गया है, नेशनल पीपुल्स पार्टी एनपीपी हो गया है, सीपीएम दोस्तों आपके जो छापना आपके जो मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी है वो हो गया माकपा, बहुजन समाजवादी पार्टी बसपा हो गया है। ये दोस्तों आपके छापना पांच तो ये हो गई है और छठी दोस्तों कौन सी हो गई है, आम आदमी पार्टी जो है वो भी हो चुकी है। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब मेरे साथ दोस्तों लिखना, अगर पूछूं आपसे वर्तमान में छह दोस्तों कौन कौन सी छापना, रसगुल्ला बीजेपी दोस्तों हो गया आपके। अगर पूछे दोस्तों बीजेपी जो है छह अप्रैल दोस्तों फाउंडेशन डे था इसका, 1980 छापना, 6 अप्रैल 1980 जो है इसकी स्थापना होती है। एक रसगुल्ला कांग्रेस कौन सी हो गई है, कांग्रेस दोस्तों हो गई है आपके। याद करो दोस्तों कांग्रेस की स्थापना अठारह के दोस्तों अंदर होती है। एक स्थापना तो बीएस, एक दोस्तों कौन सी हो गई आपके बसपा दोस्तों बहुजन समाजवादी पार्टी जो है मायावती दोस्तों छापना बहुजन समाजवादी पार्टी जो है ये भी रसगुल्ला इसमें शामिल हो चुकी है। इसके अलावा छापना नेशनल पीपुल्स पार्टी, याद करो दोस्तों अरे कॉनरेड संगमा मेघालय में सरकार, नेशनल पीपुल्स पार्टी जो है दोस्तों, अगर पूछूँ आपसे इसकी सरकार कहाँ पर दोस्तों, मेघालय के अंदर इसकी सरकार है। और कॉनरेड संगमा जो है, कॉनरेड संगमा छापना आपके, ये दोस्तों इसके वर्तमान मुख्यमंत्री हैं कॉनरेड संगमा मेघालय, एनपीपी ध्यान रखना दोस्तों। एक दोस्तों लिखना आपके, एक दोस्तों माकपा दोस्तों, कौन सी बच्चे आपके, मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी लिखिएगा, मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी जो है, मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी, ये रसगुल्ला बची हुई है। इसके अलावा छापेगा आम आदमी पार्टी जो है, ये दोस्तों आपकी छठी जो बन चुकी है, ये छह हैं वर्तमान में, बीजेपी, कांग्रेस, बीएसपी, एनपीपी, माकपा और आप जो है, ये छह दोस्तों वर्तमान में भारत की छह पार्टी हैं। इसका दोस्तों चुनाव चिन्ह पूछूँ आपसे, नेशनल पीपुल्स पार्टी जो छापना आपके चुनाव चिन्ह दोस्तों बुक जो है, पुस्तक इसका चुनाव चिन्ह है, ये आपको ध्यान रखना है। अभी दोस्तों बता रहा हूं कि आपको क्यों बनाया गया राष्ट्रीय राजनीतिक पार्टी, अभी दो मिनट में आपको बताने वाला हूं। ये आपको ध्यान छह वर्तमान में है, ये आपको नोट करना है। अब आपके खोपड़ी में सवाल है सर, नेशनल पार्टी का दर्जा किसको मिलता है? दोस्तों आइए दोस्तों बात करते हैं। अगर पूछे आपसे कि राष्ट्रीय जो पार्टी है उसके लिए तो क्या शर्तें हैं, यह चार या अधिक राज्यों में राज्य स्तरीय दल। देखो अगर दोस्तों पूछूँ आपसे आम आदमी जो पार्टी दोस्तों वो किस हिसाब से नेशनल पार्टी बन चुकी है, चार या चार से अधिक राज्यों में राष्ट्र राज्य स्तरीय दल के रूप में मान्यता दोस्तों प्राप्त हो, या लोकसभा या राज्यों के विधानसभा चुनावों में चार अलग अलग राज्यों से कुल वैध मतों के छह प्रतिशत मत प्राप्त करे तथा इसके अतिरिक्त चार लोकसभा सीटों पर जीत दर्ज कर ले। ये दोस्तों तीन पॉइंट लिखे हुए रसगुल्ला इसके अंदर, या तो दोस्तों वो चार राज्यों के अंदर क्या बन जाए, राज्य स्तरीय दल बन जाए, ये दोस्तों पहला पॉइंट हो गया है। या फिर रसगुल्ला, या फिर दोस्तों क्या हो आपके दोस्तों लोकसभा या फिर छापना, लोकसभा या विधानसभा के अंदर जो है चार राज्यों के अंदर दोस्तों आपके कुल जो वैलिड दोस्तों मत है ना आपके, उसका छह परसेंट दोस्तों प्राप्त कर ले, या फिर दोस्तों छापना दोस्तों आपके, या फिर दोस्तों लिखना आपके चार लोकसभा सीट जो है वो तो चार लोकसभा सीट जो है दोस्तों इन पर दोस्तों जीत दर्ज कर ले, इनमें से कोई भी हो तो उसे नेशनल पार्टी बना दिया जाएगा। सेकंड छापना, यदि उसने कम से कम तीन राज्यों से लोकसभा में कुल सीट का कम से कम दो परसेंट जीत दर्ज की है तो भी वो नेशनल पार्टी बन जाएगा। या तो दोस्तों इन तीनों में से कोई हो, या फिर दोस्तों तीन राज्यों के अंदर जो है, तीन राज्यों के अंदर आपके लोकसभा तो सीट जो है दो परसेंट सीट उसने प्राप्त कर ली है तो भी वो मेंबर बन जाएगा। चार राज्यों में दोस्तों, चार राज्यों के अंदर अगर राज्य स्तरीय दल बन गया तो वो नेशनल पार्टी बन जाएगा। या फिर दोस्तों चार राज्यों की जो विधानसभा है उसमें कुल जो कुल मत है उनका कुल जो वैध मत है उसका छह परसेंट प्राप्त कर ले तो वो बन जाएगा। या फिर दोस्तों लोकसभा जो है रसगुल्ला उसके अंदर आपके चार सीट पर जीत दर्ज कर ले तो वो मेंबर बन जाएगा। तीन कंडीशन यहाँ पर है, इनमें से कोई भी फुलफिल होगी तो वो मेंबर बन जाएगा, ठीक है। या फिर तीन राज्यों में जो लोकसभा सीट है वो दो परसेंट सीट प्राप्त कर ले तीन राज्यों के अंदर तो भी वो मेंबर बन जाएगा। ये दो कंडीशन आपके सामने है। आम आदमी दोस्तों पार्टी जो है छापना दोस्तों आपके, इसकी जो स्थापना होती है 2012 के अंदर इसकी स्थापना की गई दोस्तों। अरविंद केजरीवाल इसके नेता हैं, दिल्ली के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं। स्थापना कब होती है? 2012 के अंदर इसकी स्थापना होती है। अगर पूछूँ आपसे, अब देखना दोस्तों, अगर पूछे आपसे लोकसभा में सीट कितनी है, एक भी सीट दोस्तों लोकसभा में नहीं है, तो नीचे वाला पॉइंट तो अपने आप कैंसिल आउट हो गया है। ये वाला जो पॉइंट जो है ये तो रसगुल्ला क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया अपने आप, एक भी सीट दोस्तों नहीं है। ये वाला पॉइंट भी कैंसिल आउट हो चुका है। अब ये दो पॉइंट आपके सामने बचे किसमें, आपके लिए, ठीक है। अगर पूछे राज्यसभा में दोस्तों सीट कितनी है, दस सीट राज्यसभा के अंदर है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगर दोस्तों पूछे राज्य विधानसभा में सीट कितनी है, तो दिल्ली के अंदर आपके 62 सीट जीत चुका है, मुख्यमंत्री दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार है। पंजाब 92 सीट, दिल्ली दोस्तों छापना, दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार दोस्तों अरविंद केजरीवाल जो है ए के फोर्टी सेवन जो है वो मुख्यमंत्री हैं। पंजाब छापी तो पंजाब में दोस्तों कौन आपके, पंजाब में भी आम आदमी पार्टी की सरकार दोस्तों आपके 92 सीट पंजाब में किसके पास है, पंजाब में आम आदमी पार्टी के पास है। इसके अलावा गोवा में दोस्तों दो सीट कहां पर है, आम आदमी पार्टी के पास है। और गुजरात छाप दोस्तों गुजरात में कितनी, पांच सीट है। तो अगर आपसे पूछे ना कौन से चार राज्यों की बदौलत आम आदमी पार्टी नेशनल पार्टी बनी है, तो दिल्ली दोस्तों दिल्ली छापना दिल्ली हो गया है। इसके अलावा तो छापना आपके दिल्ली है, पंजाब है और दोस्तों आपके गोवा हो गया और गुजरात हो गया है। इन चार की दोस्तों बदौलत जो है, इन चार की बदौलत आम आदमी पार्टी जो है वो अपने नेशनल पार्टी जो है बन चुकी है। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आंसर दोस्तों क्या हो गया है, उस सवाल का रसगुल्ला आंसर छापेगा, इस सवाल का आंसर हो गया है उपयुक्त सभी, इन तीनों की मेंबरशिप समाप्त कर दी है और आम आदमी पार्टी की मेंबरशिप मिल चुकी है। ये छठी पार्टी बनी है, ये आपको ध्यान रखना। तीन हट चुकी है, एक जुड़ चुकी है, कुल मिला के अब छह पार्टी हो चुकी है। किस आधार पर जुड़ी है वो आपको बता दी दोस्तों। इसके अलावा आम आदमी पार्टी जो है उसने कौन कौन से राज्य में उसकी सरकार है, कहां कहां पर उसने सीट जीती है, वो सारी बातें हम कर चुके हैं। इसके अलावा छापना, अगर पूछे निर्वाचन जो आयोग है, अगर पूछे दोस्तों इलेक्शन जो कमीशन है, अगर पूछे इसकी स्थापना तो कब होती है, 25 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना होती है। अगर पूछो दोस्तों आपसे जो निर्वाचन जो आयोग है, इलेक्शन जो कमीशन है, ये दोस्तों अगर पूछे आपसे कि भाई कौन से आर्टिकल के अंदर है, आर्टिकल नंबर 3 टू 4 के अंदर है। अगर दोस्तों पूछो निर्वाचन जो आयोग दोस्तों छापना आपके, इसमें वन प्लस टू दोस्तों आपके अध्यक्ष कौन है, राजीव कुमार इसके अध्यक्ष हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। अभी दोस्तों हाल ही में सुप्रीम कोर्ट का एक डिसीजन फैसला आया था, बताओ कमेंट बॉक्स में इस फैसले के अनुसार इनका जो अपॉइंटमेंट दोस्तों करेगा, इनका जो अपॉइंटमेंट करते हैं वो कौन दोस्तों, राष्ट्रपति करते हैं, और इन राष्ट्रपति की सलाह के लिए एक समिति होगी, उस समिति में कौन-कौन शामिल होगा कमेंट में छापो दोस्तों, इस समिति के अंदर कौन-कौन शामिल होने वाला है ये आपको बताना है। अभी हाल ही में।